आत्मा बनकर बैठें अपने मस्तक सिंगासन पर, बाबा हमें संपूर्ण प्योर बनने आए हैं, जब हम संपूर्ण पवित्र बन जाएंगे, जब अपवित्रता तनिक भी नहीं रहेगी, तब हम घर वापिस जाएंगे, एपवित्रता समथ होना माना कर्मेंद्रियों का सीतल होना, संपूर्ण पवित्र स्थिती अर्थात आत्मिक भाव हो जाना, वृत्ती में ये समा जाए कि सर्वात्माएं हैं, वन गुद्धी से नैनों से क्रिमिनल्टी समाथ हो जाएं, और हम अपने सर्ष वमान में स्थित होकर महान संकल्पों में रमन करते रहें, ऐसी पवित्रता के वाइब्रेशन्स सारे संसार में फैलते हैं, ये वाइब्रेशन्स प्रकर्ती के लिए वरदान होते हैं, तो आईए हम इसवरिये कारिये में सहयोग करने के लिए, अपने अंदर संपूर्ण पवित्रता की ढारना करें, विकारों के मार्ग पर चल कर तो हजारों साल से हमने देख लिया वो छनिक सुख आत्मा को पतन की रहा पड़ ले आया वो छनिक सुख सदा के लिए दुखों के द्वार खोल गया इससे देहे भान बढ़ता गया देहिक द्रस्टी बढ़ती गई संसार में पाप बढ़ता गया समस्याएविक राग ग्रूप लेती गई अब हम पवित्र बनकर इस दुख में संसार को पुने सुख में बनाएंगे स्वयम भगवान की आज्या है पवित्र बनों, संपोर पवित्र बनों तो हजारों साल से पवित्र रहे अब एक जनम हमें पवितरता का सुख लेना है और जनम जनम किये पवितरता को नस्ट कर देना है अपने से धड़ संकल्प करें जिन राहों पर संसार चल रहा है हमें उन राहों पर नहीं चलना है हमें अपने राहें बदल देनी है पवितर्ता का मार्ग हमने अपना लिया है, अब इसे संबन करना है, एक बार किस रहा पर हम चल पड़े, पीछे मुढ कर नहीं देखेंगे, तब तक नहीं बैठेंगे जब तक मंजिल न मिल जाए, तो हम सभी अपनी पवितर्ता को नेचरल और एक बल बनाने के लिए योग अभ्यास बहुत बढ़ाएं, बिना योग बल के किसी में भी संकुन पवितर्ता आ नहीं सकती, इवल धर्ता रखने से हमारी कर्मेंड़ियां तो शीतल नहीं हो जाएंगी न, इसलिए धर्ता के साथ, प्रतिज्या के साथ, हम दही अभिवानी बनने की साधना करें, आत्मे द्रस्ती रखने की साधना करें, देहों को भूलते जाएं, देखते हुए भी नदेखने की पवितरता तो हमारा नेचुरल संस्कार है, ये हमारा जनम सिद्ध दिकार है, दो युग तक हम संपूर्ण पवितर रहे थे, इसलिए हमें पवितर बनना कठिन नहीं होगा, देही अभिमानी आत्माएं ही बहुत ज़्यादस सेवा कर पाएंगी ये भगवानु वाच्छ है, सेवाओं मही सफलता का अधार भी हमारी सवल कुंशियस नेची है, हमारी स्वामान की स्थिती है, हमारी आत्मी दृष्ती है, तो हम धुन लगा दें इन तेनों चीजों पर, मैं आत्मा रखुती सिंघासन पर हूँ, इसंदेह सिन्यारी हूँ, और सभी शरीरों में अलग- और मैं एक महान आत्मा हूँ, मैं फरम पवित्र आत्मा हूँ, मैं विजय रतन हूँ, माया पर मेरी विजय निश्चित है, ये हम धुन लगाएंगे और हव्यास करते जाएंगे अप्तिवर गती से, कि किसी को भी देह देख कर हमारे मन में बुरे विचार न चलें, देही तो सुन्दर है, आत्मा तो सब की पतित है, हमें आत्मा को सुन्दर बनाने में सब को मदद करना है, और सब को पवित्र वाइब्रेशन से देकर उन्हें उनकी मूल इस्थिती तक ले जाना है, मुक्ती क का वर्दान देना है, तो आज सारा दिन, पाँच स्वरूपों का अभ्यास बहुत करेंगे, हर गंते में एक बार अबस, विद गुड़ फिलिंग के मैं आत्मा हूं तो परंपवित्र, देव स्वरूप में थी तो परंपवित्र, मेरा पुझ्य स्वरूप है तो परंपवित्र, अब मैं ब्रामन हूं तो परंपवित्र, और मुझे परंपवित्र फरिस्ता बनना है, इसकी प्रैक्टिस तुनहें उन्हें करेंगे ओम से अदे